Guys, welcome back to the channel super ideas. Super ideas में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, बिहार लॉकडाउन के भी अपडेट आ चुकी है। 22 जून तक लॉकडाउन को बढ़ा दिया गया है। तो क्या है गाइडलाइंस, इस वीडियो में देखेंगे किन चीजों पर छूट मिली है और किन चीजों पर अभी पाबंदियां बनी हुई हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आप किसी भी अपडेट को मिस ना करें। और इससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट कि अगर अभी भी आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो बिहार की ओर से ये 15 जून यानी कि आज ही के दिन कंप्लीट गाइडलाइंस आ चुकी है, ऑफिशियल डॉक भी आ चुका है। तो क्या है इसके अकॉर्डिंग कि जो ये गाइडलाइंस हैं ये आपकी 16 जून से लेकर 22 जून तक अलाउड रहेंगी। 16 जून से 22 जून तक जो लॉकडाउन बढ़ा है उसमें ये सारी सारी गतिविधियां मान्य होंगी। तो बिहार में कोरोना वायरस संक्रमण लगातार घट रहा है और इसको देखते हुए ही राज्य सरकार ने लॉकडाउन को खत्म कर धीरे-धीरे अनलॉक की प्रक्रिया शुरू कर दी है। तो अनलॉक का पहला चरण है ये जो बुधवार से आरंभ यानी कि कल से आरंभ होगा और दूसरे चरण की गाइडलाइंस को तय करने के लिए आपदा प्रबंधन समूह की बैठक पूर्वाह्न 11 बजे हुई। तो इसके बाद बिहार के गृह विभाग ने अनलॉक की नई गाइडलाइंस जारी की। तो कुछ छूटों में ढील पहले ही दी जा चुकी थी और कुछ में अब दी गई है। तो सीएम नीतीश कुमार ने ट्वीट करके दी है जानकारी। बिहार के गृह विभाग द्वारा अनलॉक की नई गाइडलाइंस जारी किए जाने के पहले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपने ट्वीट में कहा कि अगले एक सप्ताह 22 जून तक प्रतिबंधों में ढील देते हुए अब सरकारी व गैर सरकारी कार्यालय शाम 5 बजे तथा दुकानें एवं प्रतिष्ठान शाम 6 बजे तक खुली रहेंगी। नाइट कर्फ्यू संध्या रात 8 बजे से सुबह के 5 बजे तक लागू रहेगा। तो अनलॉक 2 में अभी नहीं दी गई है कोई बड़ी छूट। तो अनलॉक 2 की बात करें तो नई गाइडलाइंस में कोई ज्यादा बड़ी छूट नहीं दी गई है। पिछले एक महीने से कोरोना वायरस संक्रमण के मामलों में कमी आ रही है और अब राज्य में हर दिन 500 से भी कम नए संक्रमित मिल रहे हैं। ऐसे में होटल, रेस्टोरेंट आदि सेक्टर कुछ राहत की उम्मीद कर रहे थे, मगर इस दिशा में कोई छूट नहीं मिली है। अभी भी होटल और रेस्टोरेंट बंद हैं। शिक्षण संस्थान बंद रहेंगे। सार्वजनिक और सांस्कृतिक आयोजनों पर भी रोक जारी रहेगी। धार्मिक स्थल और सिनेमाघर भी अभी बंद रहेंगे। हाँ, नए प्रावधानों के तहत दुकानें अब शाम के 6 बजे तक खुलेंगी और नाइट कर्फ्यू में भी राहत है। तो दुकानें एक दिन के अंतराल पर सुबह 6 बजे से शाम 5 बजे तक खुल रही हैं। अब उन्हें शाम के 6 बजे तक खोला जाएगा। ये चेंज है अनलॉक 2 की नई गाइडलाइंस में। इसके अलावा होटल, रेस्टोरेंट्स आदि सेक्टर में कोई नई छूट नहीं मिली है। बैठकर खाना प्रतिबंध रहेगा, यानी कि डाइनिंग नहीं होगा। टेक अवे सर्विस पहले की भांति रहेगी, होम डिलीवरी अवेलेबल रहेगी।
सार्वजनिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, राजनीतिक, शैक्षणिक व खेलकूद के आयोजनों पर रोक जारी रहेगी। धार्मिक स्थल बंद ही रहेंगे, सिनेमा घर भी बंद रहेंगे। दिन में वाहनों का परिचालन जारी रह सकता है। सभी सरकारी और निजी गाड़ियां 50 फीसदी क्षमता के साथ ही चलती रहेंगी। इसके अलावा शादी समारोह, अंतिम संस्कार और श्राद्ध में पाबंदियां जारी रहेंगी। सार्वजनिक स्थलों पर किसी भी प्रकार के सरकारी व निजी आयोजन पर रोक जारी रहेगी। सरकारी व निजी कार्यालय 50 फीसदी कर्मचारियों की उपस्थिति के साथ ही खोले जाएंगे। नाइट कर्फ्यू जारी रहेगा। इसके टाइमिंग में बदलाव है, अब ये रात के 8 बजे से सुबह 5 बजे तक रहेगा। शिक्षण संस्थान अभी बंद रहेंगे, किसी तरीके की परीक्षा अभी नहीं करवाई जाएगी। जुलाई के आरंभ में बड़ी राहतें मिल सकती हैं। जिस तरीके से अनलॉक बढ़ता जा रहा है बिहार में, तो अनलॉक में बड़ी राहत के लिए जून के अंतिम सप्ताह या फिर जुलाई का इंतजार करना होगा। शिक्षण संस्थानों के साथ साथ सार्वजनिक और सांस्कृतिक आयोजनों को अगले माह में ही कुछ शर्तें में छूट दी जा सकती है। सरकार अनलॉक में धीरे धीरे छूट देने की नीति पर चल रही है। एक बार में बड़ी छूट देने से कोरोना वायरस के संक्रमण के वापस लौटने की आशंका है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के अनुसार कोरोना की तीसरी लहर से बचाव के लिए सतर्कता जरूरी है। तो ये थी दोस्तों बिहार की गाइडलाइंस। तो इसी तरीके से जैसे भी किसी भी स्टेट की आप गाइडलाइंस देखना चाहते हैं तो चैनल पर देख सकते हैं, चैनल पर अपलोडेड है लॉकडाउन की प्लेलिस्ट में। और अगर अभी तक भी आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड होती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। तब तक thank you so much, bye bye, take care.